T20 वर्ल्ड कप 2022 में भारतीय टीम की कॉम्बिनेशन पर सबकी नजरें होंगी। एशिया कप में भारतीय टीम ने प्लेइंग 11 में काफी प्रयोग किए थे, जिसका खामियाजा उसे भुगतना पड़ा था। अब इसे मेगा टूर्नामेंट में भारत अपनी बेस्ट 11 उतारना चाहेगा। आगामी T20 वर्ल्ड कप में रोहित शर्मा और विराट कोहली ओपनिंग करने उतरे तो किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए। ऑस्ट्रेलिया में अगले महीने शुरू हो रहे T20 वर्ल्ड कप 2022 के लिए बीसीसीआई ने भारतीय टीम का ऐलान कर दिया है। 15 सदस्यीय भारतीय टीम की कप्तानी रोहित शर्मा करने जा रहे हैं। खास बात यह है कि जसप्रीत बुमराह और हर्षल पटेल जैसे फास्ट बॉलर्स चोट से उभरने के बाद टीम में लौटे हैं। भारतीय टीम मैनेजमेंट इस बात से अच्छी तरह वाकिफ है कि बाकी टीमें भी T20 वर्ल्ड कप 2022 में अपनी छाप छोड़ने के लिए बेताब होगी। ऐसे में मुकाबलों के दौरान बेस्ट प्लेइंग 11 उतारना काफी अहम रहेगा। 15 सदस्यीय भारतीय टीम में सभी प्लेयर्स अपने दम पर मैच जिताने की क्षमता रखते हैं। ऐसे में इन 15 में से 4 खिलाड़ियों को प्लेइंग 11 से ड्रॉप करना काफी मुश्किल कम काम होने जा रहा है। साथ ही ये देखना होगा, दिलचस्प भी होगा कि खिलाड़ियों का बैटिंग क्रम किस तरह का रहता है। तो देखिए, देखना होगा इसमें किस तरह का प्रदर्शन नजर आएगा। वर्ल्ड कप में भारत की बेस्ट प्लेइंग 11, उसको लेकर आप तक जानकारी पहुंचाई जा रही है। रोहित शर्मा और विराट कोहली ओपनिंग करने उतर सकते हैं। दोनों की जो जोड़ी है वो यहां पर देखने को मिल सकती है। इसके बाद तीसरे नंबर पर सूर्य कुमार यादव की एंट्री काफी कारगर होगी, ऐसे संभावना जताई जा रही है। और इसी के साथ अगर बात करें दिनेश कार्तिक और रविचंद्रन अश्विन को भी टीम में जगह मिली है और वो भी अपना प्रदर्शन यहां पर उम्दा दिखा सकते हैं। मिडिल ऑर्डर की बात की जाए तो चौथे नंबर पर हार्दिक पांड्या एक अच्छे विकल्प रहेंगे। बीते समय भी उनका परफॉर्मेंस काफी अच्छा देखा गया था। वहीं केएल राहुल को पांचवें नंबर पर उतारा जा सकता है। तो यहाँ पर एक एक जो क्रम है वो बेहद महत्वपूर्ण है। केएल राहुल वनडे क्रिकेट की तरह यहाँ भी मिडिल ऑर्डर की भूमिका निभाएंगे। राहुल के बाद छठे नंबर पर दिनेश कार्तिक फिनिशर रोल के फिट रहेंगे। और अगर यहाँ पर बात करें अक्षर पटेल की तो अक्षर पटेल सातवें नंबर पर रविंद्र जडेजा वाला रोल निभाते दिखाई दे सकते हैं। तो वर्ल्ड कप में भारत की बेस्ट प्लेइंग 11 और वहीं आठवीं और नौवें नंबर पर हर्षल पटेल और भुवनेश्वर कुमार का नंबर भी आ सकता है। हर्षल पटेल और भुवनेश्वर कुमार अतीत में भी बल्ले से प्रभावशाली खेल दिखा चुके हैं। वहीं आखिरी दो स्थानों के लिए जसप्रीत बुमराह और युजवेंद्र चहल की दावेदारी मजबूत रहेगी। तो यहाँ पर दो दो की जो टुकड़ी है और किस तरह से जो परफॉर्मेंस है वो नजर आ सकता है। खिलाड़ियों की ओर से तैयारी की जा रही है और ये देखना होगा कि जब यहाँ पर बेस्ट 11 देखने को मिलेगा तो कैसी तस्वीरें भारत के जो खिलाड़ी उनकी ओर से।